हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel technical Samay। दोस्तों, आज मेरे सामने एक समर्सिबल में ऐसा फॉल्ट आया है कि उसको मैं आपको सही करके बताऊंगा। और इस कंडीशन में मोटर बहुत फुल एम्पेयर लेती है लेकिन उसकी वाइंडिंग सही है, तो मैं आपको बताऊंगा ये फॉल्ट क्या था। हमने मोटर को बाहर खींचा और चेक किया है और मैं आपको इसमें दिखाऊंगा कि मतलब ये क्या फॉल्ट था। और इस कंडीशन में मतलब बहुत ज़्यादा एम्पेयर, मतलब फुल एम्पेयर लेती है और फ्यूज उड़ा देती है मोटर, तो उस कंडीशन में क्या फॉल्ट होता है, तो इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना है और ध्यान से देखना है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों वैसे तो समर्सिबल में ऐसे ऐसे फॉल्ट आते हैं कि हम कंफर्म नहीं कह सकते कि मोटर किस वजह से ज़्यादा एम्पेयर ले रही है, कौन सा फॉल्ट हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर फॉल्ट ये था कि इसमें हमने मोटर को बाहर निकाला और बाहर निकालने के बाद हमने इसका जो जॉइंट चेक किया तो यहाँ पर हमने हमें देखने को मिला कि इसकी जॉइंट में जो तीनों वायर हैं, तीनों वायर मतलब ब्लास्ट हुए पड़े हैं और मतलब यहाँ से जले हुए हैं। मैं अभी आपको जूम करके भी दिखाऊंगा इसको, आप यहाँ देख सकते हैं। और दोस्तों इसका जो कनेक्शन है ये मतलब डबल तार वाली मोटर है, मतलब डेल्टा कनेक्शन ही इसमें हुआ पड़ा है और मतलब तीन तार से ये चलाई हुई है। और मैं आपको इसका फॉल्ट दिखाता हूँ, तो आप यहाँ देख सकते हैं इसका फॉल्ट इस तरीके से था, मतलब ये तीनों तार आपस में टच थे और ये ब्लास्ट हुए पड़े थे। इस वजह से ये मोटर ज़्यादा एम्पेयर ले रही थी और फ्यूज को उड़ा रही थी थोड़ी देर में ही। तो दोस्तों मैंने जब इसको बाहर चेक किया, मैंने सीरीज़ से भी इसको चेक किया है, मैं आपको चेक करके भी बताऊंगा इसको आप सीरीज़ से किस तरीके से इसको चेक कर सकते हैं। तो इसमें सीरीज़ से चेक करने का तरीका यही है कि आपको इसमें ज़ीरो वाट का बल्ब लेना होता है और उसको आपको इसमें चेक करना होता है। तो यहाँ पर आप किस तरीके से चेक करेंगे मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने यहाँ सीरीज बल्ब लिया है और ये ज़ीरो वाट का बल्ब है, आप देख सकते हैं जल रहा है। और इसकी तीनों कंटिन्यूटी मैंने यहाँ पर चेक की हैं, आप देखें ये तीनों कंटिन्यूटी इसकी बोल रही है। और अर्थिंग मैंने इसका चेक किया तो इसमें बिल्कुल भी अर्थिंग नहीं है, इसका मतलब मोटर हमारी सही है। अब मैंने इसका क्या है कि इसका जॉइंट जो दोबारा से लगाया है, और जॉइंट जब हम दोबारा से लगाएंगे तो जॉइंट को मैं आपको बताऊंगा उसमें आपको क्या सावधानी बरतनी है। यहाँ पर मैं इसका अर्थ वगैरह चेक कर रहा हूँ अच्छे तरीके से, तो इसमें कोई अर्थिंग वगैरह नहीं है और इसकी कंटिन्यूटी बोल रही है, आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये तो हमने चेक कर ली मोटर, और इसकी लीड को भी आप चेक कर लें। तो ये जॉइंट आपको लगाना है, जॉइंट आप जब लगाते हैं तो इसको आगे पीछे करके लगाएं, अगर बराबर में लगाते हैं तो ये कंडीशन आपको दोबारा भी आ सकती है।
यहाँ पे मैंने जॉइंट को आगे पीछे करके और अच्छे तरीके से लगाया है। आपको इसमें जब कच्चा रबड़ लगाते हैं, सबसे पहले टैप करें, फिर उसके ऊपर कच्चा रबड़ करें और फिर कच्ची रबड़ को लगाकर फिर टैप करें, फिर कच्चा रबड़ करें। मतलब डबल बार करना है और पूरी टेप को मतलब इसमें ढक देना है और अच्छे तरीके से टाइट खींच के टेप लगानी है इस पर। इसमें पानी नहीं जाना चाहिए और ना ही ये लूज रहना चाहिए। इसके बाद आपका जब जॉइंट लग जाएगा अच्छे तरीके से तो आपको ये दिक्कत नहीं आने वाली है। और जब आप जॉइंट लगा दें तो इसके आगे पीछे करके और अच्छे तरीके से जोड़ लगा के फिर इसको एक बार चेक करें। तो यहाँ पर मैंने इसका जॉइंट लगाकर और इसको दोबारा से मैंने चेक किया तो मोटर चल गई, मात्र पाँच या सात एम्पियर ले रही थी ऊपर है ये। तो इस तरीके से आप अपनी मोटर को सही कर सकते हैं ये इस फाल्ट को।
तो दोस्तों आपने देखा, मैंने आपको ये फाल्ट बताया। इस कंडीशन में भी मतलब तार जब मेल्ट हो जाते हैं और फाल्ट हो जाते हैं अंदर से जॉइंट के पास से, तो भी इस तरह की कंडीशन होती है कि मोटर फुल एम्पियर लेगी और फाल्ट मतलब फ्यूज जो है उसको उड़ा देगी। तो मैंने यहाँ पर जब इसको चेक किया तो मोटर सही थी और इसका जॉइंट जला हुआ था, और मैंने जब इसको जोड़ कर चलाया तो ये मोटर सही चल गई। तो आपको चाहिए कि अगर आपके मतलब मोटर अगर इस तरह की फाल्ट है तो जब आप मोटर को निकालते हैं तो उसके सारे जॉइंट को चेक करें और उसके बाद मोटर को चेक करें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।